Hey guys, आपका फिर एक बार स्वागत है मॉडर्न हिस्ट्री सीरीज़ में, जिसमें हमने एपिसोड वन में मॉडर्न नेशनलिज्म इन india देखा था। इस सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे अब the revolt of eighteen fifty seven, जिसको हम फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। रिवोल्ट ऑफ एटीन फिफ्टी सेवन एक बहुत इंपॉर्टेंट लैंडमार्क था india के हिस्ट्री में, और ये लॉर्ड कैनिंग जब भारत के गवर्नर जनरल थे तब ऑकर हुआ था। इस समय india में ईस्ट india कंपनी का रूल चल रहा था, क्राउन ने अभी टेक ओवर नहीं करा था। इस म्यूटिनी के पीछे बहुत सारे कॉजेज़ बताए जाते हैं, आइए देखते हैं। जैसे कि political causes, economic causes, socio religious causes और मिलिट्री कॉजेज़। अब हम सारे कॉजेज़ को कैटेगोरिकली डिस्क्राइब करेंगे। पॉलिटिकल कॉजेज़ कुछ इस तरह थे, जैसे नाना साहेब, इनको पेंशन देने से मना कर दिया था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। इसका रीज़न ये था कि ये एडॉप्टेड सन थे पेशवा बाजीराव सेकंड, जो कि आखिरी पेशवा थे मराठा डायनेस्टी के। रीज़न ये था कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पॉलिसी जो लॉर्ड डलहौजी ने निकाली थी, इसके अकॉर्डिंग अगर कोई किंग अपने नेचुरल हायर को ही सिर्फ अपनी प्रॉपर्टी दे सकता था, ना कि अपने एडॉप्टेड हायर को। इसके अलावा सतारा, झांसी, नागपुर और संभलपुर को भी एनेक्स किया गया था डॉक्ट्रिन ऑफ पॉलिसी के अकॉर्डिंग। लॉर्ड डलहौजी ने अवध को भी एनेक्स किया था एटीन फिफ्टी सिक्स में आ, माल एडमिनिस्ट्रेशन के चार्जेस में। इकोनॉमिक कॉजेज़ की अगर बात करें तो जैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा हैवी टैक्सेशन किया, फोर्सिबली एविक्शन करे और साथ ही साथ डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी थी, जैसे कि इंडियन प्रोडक्ट्स को अगर एक्सपोर्ट करना हो तो बहुत ज़्यादा टैरिफ लगता था, जबकि इम्पोर्टेड मटेरियल जो कि ब्रिटिश से आता था उसमें बिल्कुल ज़ीरो टैक्स करके रखा था। इससे इंडियन ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट मार्केट भी बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय हो गया, जिसके कारण पीजेंट्स और आर्टिसंस को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा। सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म्स में ब्रिटिश ने बहुत सारे सोशल रिफॉर्म्स करे थे। फॉर एग्जांपल एबॉलिशन ऑफ सती जो कि एटीन ट्वेंटी नाइन में किया, और साथ ही साथ विडो रीमैरिज का लीगलाइजेशन जो एटीन फिफ्टी सिक्स में हुआ। इसने बहुत सारे ऑर्थोडॉक्स और कंजर्वेटिव पीपल के सेंटिमेंट्स को हर्ट कर दिया। इस रिवोल्ट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल मिलिट्री कॉजेज़ ने क्रिएट किया। रीज़न था कि इंडियन सोल्जर्स का बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता था। जैसे कि अगर इंडियन सोल्जर्स को विदेश में ले जाते थे वॉर के लिए तो वहाँ पे उनको स्पेशल फॉरेन अलाउंस नहीं मिलता था, और साथ ही साथ उनको खाने में फ्लोर में एनिमल बोन्स मिला के खिलाए जाते थे। अब देखते हैं इस रिवोल्ट के इमीडिएट कॉज क्या थे। तो सबसे इमीडिएट कॉज था इंट्रोडक्शन ऑफ एनफील्ड राइफल्स, जिसकी कार्टिलेजेस ग्रीस कवर से बनी होती थी, जो कि बना होता था बीफ और पोर्क का, जिसने हिंदू मुस्लिम दोनों रिलीजन्स में एक तरीके का रिवोल्ट स्पार्क कर दी। अगर बात करें इस रिवोल्ट की बिगनिंग की, तो ये सबसे पहले उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को थर्टी फोर्थ नेटिव इन्फेंट्री, जो कि बैरकपुर में थी, जो अभी कलकत्ता में है, वहाँ पे स्टार्ट हुआ था। इसका रीज़न था मंगल पांडे, जो एक बहुत फेमस इंडियन सिपाही थे, उन्होंने दो ब्रिटिश ऑफिसर्स की हत्या कर दी, जिनका नाम था ह्यूगसन और बॉब। वहाँ पर मौजूद अदर इंडियन सोल्जर्स ने अपने सीनियर ऑफिसर्स की बात मानने से मना कर दिया, जिन्होंने ऑर्डर दिया था कि मंगल पांडे को अरेस्ट करना है। लेकिन लेटर ऑन मंगल पांडे को अरेस्ट किया गया और साथ ही साथ उनको फांसी भी दी गई। अब ऐसे ओकेशंस बहुत सारी जगह अकर हो रहे थे जहाँ पे सोल्जर्स को ग्रीस्ड कार्टिलेजेस ना यूज़ करने पर सज़ाएं दी जा रही थी। ये म्यूटिनी हार्श लेवल पर स्टार्ट होती है दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में, जहाँ पर बहुत सारे सोल्जर्स एनफील्ड राइफल्स को ना यूज़ करने के लिए म्यूटिनी करना स्टार्ट कर देते हैं। अब सोल्जर्स को धीरे धीरे सिविलियंस भी ज्वाइन करने लगते हैं और एक बहुत ही फेमस नारा मारो फिरंगी को शाउट करते हुए चलते हैं दिल्ली की तरफ और लाल किले पर पहुंचकर बहादुर शाह जफर को डिक्लेयर करते हैं शहंशाह हिंदुस्तान, यानी कि एम्परर ऑफ india, और उनके अंडर में ये रिवोल्ट स्टार्ट हो जाता है। इस रिवोल्ट में बहुत सारे यूरोपियंस को मारा गया, साथ ही साथ उनके हाउसेज जला दिए और बहुत सारी जेल्स को तोड़ दिया गया। विद इन अ मंथ ये रिवोल्ट पूरे दिल्ली में फैल गया और साथ ही साथ अदर पार्ट्स जैसे कि नदर्न india, सेंट्रल india और वेस्टर्न india में। साउथ india, पंजाब और बंगाल अभी इससे काफ़ी दूर थे। इस रिवोल्ट को डिफरेंट प्लेसेस में डिफरेंट लीडर्स ने होल्ड करके रखा था। अगर देखें तो दिल्ली में बहादुर शाह जफ़र और बख्त खान जो कि कमांडिंग जनरल थे, इन लोगों ने होल्ड करा था। कानपुर में नाना साहेब और उनके कमांडर तांत्या टोपे, लखनऊ में बेगम हज़रत महल, झांसी में बहुत ही फेमस रानी लक्ष्मीबाई, इलाहाबाद में लियाकत अली और जगदीशपुर जो कि बिहार में है, यहाँ पर कुंवर सिंह और अमर सिंह लीड कर रहे थे। एक लंबे स्ट्रगल के बाद जब ये रिवोल्ट ख़त्म हुआ तो अलग अलग लीडर्स के साथ ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया ये देखते हैं। जैसे बहादुर शाह जफ़र, इनको रंगून डिपोर्ट कर दिया गया और अठारह सौ बासठ में इनकी डेथ हो गई और इनके सन्स की भी डेथ हो गई, जिसके साथ मुग़ल एम्पायर अब india से पूरी तरीके से वैनिश हो गया। नाना साहिब, बेगम हज़रत महल और खान बहादुर खान नेपाल भाग गए। तात्या टोपे को फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को कैप्चर कर लिया गया और एग्जीक्यूट कर दिया गया मध्य प्रदेश के शिवपुरी में। रानी लक्ष्मीबाई बैटल फील्ड में शहीद हो गई।
सर ह्यूग रोस ने रानी लक्ष्मीबाई को डिफाइन किया था the best and the bravest military leader of the rebel. इस रिवोल्ट के एंड होने के बाद ब्रिटिश क्राउन ने कंपनी से पूरी अथॉरिटी ले ली india को हैंडल करने की जून दिसंबर अठारह सौ अट्ठावन में। ये रिवोल्ट एक अनसक्सेसफुल लेकिन बहुत ही ज़्यादा हीरोइक एफर्ट था ब्रिटिश गवर्नमेंट को एलिमिनेट करने india से, लेकिन इसके बहुत सारे फेलियर के कॉजेज़ थे, जैसे कि इंडियंस में और पुअर ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ज़्यादा डिसयूनिटी थी, साथ ही साथ कंप्लीट नेशनलिज्म की भी कमी थी, क्योंकि सिंधिया, होलकर्स, निज़ाम और कुछ और लोग एक्टिवली ब्रिटिश की मदद कर रहे थे। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन था बिटवीन सिपाहीज, पीजेंट्स, ज़मींदार्स और अदर क्लासेस में, और कई लोगों का बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट मोटिव था इस रिवोल्ट में पार्टिसिपेट करने का। नेचर ऑफ the revolt की अगर बात करें तो इसके मेनली टू व्यूज़ थे अलग अलग लोगों के। एक व्यू था सिपॉय म्यूटनी, जिसको सपोर्ट करते थे सैयद अहमद खान, मुंशी जीवन लाल, स्टैनले जो कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे india के, जॉन लॉरेंस और आर सी मजूमदार। एक और व्यू था जो कि था नेशनल स्ट्रगल या फिर वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, जिसको सपोर्ट करते थे Benjamin Disraeli, Karl Marx, V D Savarkar, K M Panikkar etcetera. Fail होने के बाद भी इस रिवोल्ट का एक बहुत ही मेजर इम्पैक्ट था india की गवर्नेंस में। फॉर एग्जांपल, अगस्त अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक एक्ट पास करा था जिसने कंपनी रूल को india में पूरी तरीके से एंड कर दिया था और साथ ही साथ अब ब्रिटिश गवर्नमेंट india को कंट्रोल करेगी अंडर the British crown. इस एक्ट के अंदर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक पोस्ट डिक्लेयर करी थी secretary of state for India, जो कि अब india की गवर्नेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल थे डायरेक्टली। इस रिवोल्ट के बाद ब्रिटिश गवर्नर जनरल को अब वाइसरॉय का टाइटल मिलेगा, जो कि रिप्रेजेंटेटिव थे मोनार्क के डायरेक्टली। सिपॉय म्यूटनी को ध्यान रखते हुए अब ब्रिटिश गवर्नमेंट वापस से आर्मी में वाइट सोल्जर्स की संख्या को फिर से बढ़ाने लगी। अलग अलग ओपिनियंस ने इस वॉर को कोट करा, जैसे कि वी डी सावरकर ने कहा, this was the first war of independence. इस रिवोल्ट का बहुत ही बड़ा सिग्निफिकेंस था क्योंकि इसने हिंदू मुस्लिम यूनिटी को एक बहुत बड़ा बूस्ट दिया था और साथ ही साथ पैट्रियोटिक सेंटीमेंट बिना किसी कम्युनल फीलिंग के टच के इंक्रीज कर दिए थे इंडियंस के अंदर।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और अगर क्वेरीज हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हमारे इंस्टाग्राम चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.